बुलडोजर मतलब ऐसा नहीं कि किसी गलत, ये उन पे चला है जो अवैध निर्माण है। अवैध निर्माण करने वाले इतने सक्षम हैं, इतने सक्षम हैं कि पूछे नहीं, तो उनके लिए उतना ही बड़ा एक्शन लेना ज़रूरी है। ये काम बहुत पहले हो जाना चाहिए, मगर सवाल इस बात का था, लोग इसलिए नहीं करते तो उनको हमदर्दी होती थी, हमारे वोटर का मकान, अरे एक ईंट ना खुदा, तो उनको इतनी ज़्यादा होती, एक ईंट भी तोड़ा जाता था तो बड़े नेता जो थे, जो अधिकतर आई इंडी इंडी गठबंधन में, उनको अरे ऐसा मत करो, मतलब ऐसा लगता था जैसे उनका मकान हो, उनका दिल टूट रहा हो। जब कार्रवाई की गई तो चालीस अवैध निर्माण तोड़े गए और जो तेईस को तोड़े गए थे पंद्रह तोड़े गए, चालीस अवैध निर्माण तोड़े गए। इन लोगों से कई बार कहा गया था, नोटिस भी जारी किया गया था, कई बार नोटिस जारी किया था। एक अधिकारी ने बताया भी, उन लोगों से कहा भी, और ये लोग स्टॉल खुले पे लगाए थे बहुत ज़्यादा। ये दूसरी बात, वहाँ पे सब कुछ ये अवैध कर रहे थे, टोटल अवैध था। निर्माण तो था ही, साथ में जनता को प्रॉब्लम हो रही थी, रोड जाम हो रही थी, यहाँ पे कई वारदातें हुई हैं।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। 21 जनवरी यानी कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से ठीक एक दिन पहले मुंबई की मीरा रोड में देखने को मिला था कि कैसे उपद्रवियों ने हंगामा काटा था और यहां पर उन पर पथराव किया गया जो कि श्री राम, अ, शोभा यात्रा निकाल रहे थे और इसमें कई लोग घायल हुए। अब इस पूरे मामले में लगातार महाराष्ट्र की सरकार एक्टिव नजर आ रही है, जहां पर मीरा रोड में देखने को मिला था कि बुलडोजर गरजा था। अब इसके बाद अली रोड में भी बुलडोजर गरजने का नया मामला सामने आया है और इसी के साथ ही इस पूरे मामले में अब तक 19 लोगों की गिरफ्तारी की गई है। इसमें वो शख्स भी शामिल है जो कि वीडियो बना करके लोगों को भड़काने का काम कर रहा था और उसकी वीडियो वायरल भी हुई थी, उसे भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस का यह भी कहना है कि अभी भी सीसीटीवी फुटेज की शिनाख्त की जा रही है और आने वाले समय पे कई लोगों पर शिकंजा कसा जा सकता है। ऐसे में इस पूरे मामले पे विस्तार से चर्चा करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। सर, स्वागत है आपका। देखने को मिला है कि पिछले कुछ सालों से जो भी उपद्रवी है उनके खिलाफ लगातार बुलडोजर का एक्शन देखने को मिल रहा है। ये मामला पहले uttar pradesh में देखने को मिलता था कि आ, सबसे पहले बाबा का बुलडोजर मॉडल सामने आया था, वही पहचान बना था कि कैसे उपद्रवियों या दंगाई या फिर माफिया हैं जो कि अवैध रूप से अतिक्रमण करते हैं और एक पैठ दिखाने की कोशिश करते हैं, उनके खिलाफ बुलडोजर गरजता है। लेकिन अब ये चीजें महाराष्ट्र में देखने को मिल रही है जब से नई सरकार बनी है शिंदे और फडणवीस की, तो यहाँ पर भी बुलडोजर गरजा है और ना सिर्फ एक जगह मीरा रोड पर बल्कि अब अली रोड पे भी ये बुलडोजर एक्शन देखने को मिला है। क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, मैं आपको क्लियर कर दूं, बुलडोजर मतलब ऐसा नहीं कि किसी गलत, ये उन पे चला है जो अवैध निर्माण है। अवैध निर्माण करने वाले इतने सक्षम हैं, इतने सक्षम हैं कि पूछे नहीं। वो वहाँ पे अवैध निर्माण कर लेते हैं। यूपी में ऐसे हुआ, तो उनके लिए उतना ही बड़ा एक्शन लेना ज़रूरी है। अगर हथौड़े से तोड़ा जाएगा तो तोड़ना संभव नहीं है। तो उनके लिए बुलडोज़र जो है, आजकल चूँकि अब मशीनी युग हो गया है, तो बुलडोज़र से तोड़ना उचित है। ये काम बहुत पहले हो जाना चाहिए, मगर सवाल इस बात का था, लोग इसलिए नहीं करते तो उनको हमदर्दी होती थी, हमारे वोटर का मकान, अरे एक ईंट ना खुदा, तो उनको इतनी ज़्यादा होती, एक ईंट भी तोड़ा जाता था तो बड़े नेता जो थे, जो अधिकतर आई इंडी इंडी गठबंधन में, उनको अरे ऐसा मत करो, मतलब ऐसा लगता था जैसे उनका मकान हो, उनका दिल टूट रहा हो। अब क्या है, बुलडोजर से ही तोड़ा जा सकता है, ये काम बहुत पहले। अब जिनके यहाँ तोड़ा गया है उनके बारे में बता दें आपको, हकीकत यह है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा अतिक्रमण था और लोग फुटपाथ पे वो किए थे, वहाँ खाद्य सामग्री वगैरह खुले में बिकती थी, उसमें गंदी गंदी मक्खियाँ, वहीं पे पता चला गोश्तों की दुकानें हैं, कई और चीज़ें दुकान वहीं पास में, कहीं चर्बी पड़ी, कहीं कुछ पड़ा, तो इतनी मक्खियाँ ठीक से सफाई नहीं हो पाती थी, वहीं पे खाना। अब रहा नालियाँ, वहाँ पे सारी चौक है, मैं आपको बता रहा हूँ आज से नहीं बहुत पहले से नालियाँ चौक रही थी, चूँकि वो लोग अपने आगे मानते नहीं हैं, वहाँ पे उसी में नाली में कूड़ा फेंका जाता है, इतनी मक्खियाँ, और उसी में फुटपाथ पे लगा लेते, तो स्वास्थ्य विभाग को बहुत बड़ा खतरा था। तो ये एक योजना चलाई थी ये खासतौर से eknath shinde जी ने, और दिसंबर से काम चल रहा था। अब आपको बताना है दो रोड, मीरा रोड और अली रोड में, हम इसके बारे में आपको बता दें, यहाँ किसी समय फ्रांसीसी रहते थे, पुर्तगाली। पुर्तगालियों के बाद जब पुर्तगाल की लड़की की शादी इंग्लैंड के महाराजा से हुई, तो बाद में इसमें अंग्रेज़ों को उन्होंने दान में दे दिया बॉम्बे वो एरिया, तो उसमें ये लोग रहने लगे। बहुत अच्छा एरिया था, हिंदुस्तान का टॉप पुर्तगालियों ने बसाया, फिर अंग्रेज़ों ने इसको महफूज किया बहुत अच्छे लोग उससे। उसके बाद क्या किया, लोगों ने बर्बाद कर दिया, उन लोगों को भगा दिया, मार दिया। वो लोग सीधे थे पुर्तगाली, लड़ नहीं सकते थे। अब वहाँ पे एक समुदाय विशेष ने कब्जा कर लिया, कब्जा कराया गया। अब आपको बता रहे हैं इन लोगों ने क्या किया, 21 तारीख को 5-6 गाड़ियों से ram mandir की स्थापना हुई थी, 22 को होनी थी, उसके पहले हमला किया योजनाबद्ध तरीके से। जिस व्यक्ति ने कराया उसका वीडियो भी वायरल हुआ, और ये सभी लोग जो थे आघाड़ी गठबंधन से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके पहले अब्दुल रहमान खां अंतुले चीफ मिनिस्टर थे, अब्दुल रहमान खां अंतुले Congress से। इंदिरा जी ने उस ज़माने में कहा था कि बहुत गंदगी है और बहुत अतिक्रमण है, इस कारण ठीक से ट्रांसपोर्ट चल नहीं पा रहा है और तो इसको ठीक किया। तो अब्दुल रहमान अंतुले ने कहा था कि मैडम हम आपके नाम से, प्रियदर्शनी नाम से, इंदिरा जी के नाम से चंदा इकट्ठा कर सकते पैसा, मगर वो हम नहीं हटवाते। खैरनार ने भी कहा था, एडमिनिस्ट्रेटर खैरनार ने सब जगह तोड़फोड़ की थी, यहाँ पर भी उस समय की सरकारों ने, Congress सरकारों ने नहीं होने। अब वही एरिए ने क्या किया, इन जो जा रहे थे राम प्रतिष्ठापना पे, राम राम जी की यात्रा पे, उनको खींच के मारा, हनुमान जी का वो कुर्चा, उसका बहुत ज़्यादा मिसबिहेव किया, वो नहीं बता सकते हैं। एक लेडीज़ के बड़े धारदार मारा, खून का फवारा गिरा, अभी भी वो अस्पताल में है, उसकी हालत चिंताजनक। अगर ये लोग बाहर खींच लेते लोग तो कई लोग मार दिए जाते। ये कहिए पुलिस पहुंच गई और वो लोग जान गए कि पुलिस आ रही, पुलिस आ रही। तो और इसके अलावा क्या है, इस रोड की आपको बता रहे हैं, दो ये तो रहा तेईस तारीख को कार्रवाई हुई उसमें Mira Road पे, और इस रोड पे कार्रवाई कल हुई। जब कार्रवाई की गई तो 40 अवैध निर्माण तोड़े गए और जो 23 को तोड़े गए थे 15 तोड़े गए, 40 अवैध निर्माण तोड़े गए। इन लोगों से कई बार कहा गया था, नोटिस भी जारी किया गया था, कई बार नोटिस जारी किया। एक अधिकारी ने बताया भी, उन लोगों से कहा भी, और ये लोग स्टॉल खुले पे लगाए थे बहुत ज़्यादा। ये दूसरी बात, वहाँ पे सब कुछ ये अवैध कर रहे थे, टोटल अवैध था, इनको हटना बहुत ज़रूरी था। मैं आपको बता रहा हूँ, बॉम्बे में सबसे बड़ी बात ये है, पूरे बॉम्बे और बम्बई महाराष्ट्र में एक कुछ लोगों ने, समुदाय विशेष के लोगों ने अवैध रूप से फुटपाथों सब जगह कब्जा कर लिया, सरकारी जगह जो भी ग्राम समाज की जगह रही उन सब जगह कब्जा कर लिया और वो हटाने से भी नहीं हटते। इसके पहले की जो हुकूमत रही है शिवसेना वाली, उसमें आप सुन लें इन लोगों को प्रश्रय ज़्यादा रहा और शिवसेना ने इधर ये काम ज़्यादा किया था। कौन शिवसेना? उद्धव ठाकरे के आदेश थे कि इन बस्तियों को न छुआ जाए और इनको अपने वोट में हमें तब्दील करना। सबसे ज़्यादा इसमें गंदा रोल रहा तो संजय राउत का, उन लोगों को बसाने के लिए। इसका विरोध भी आप सुन लिए इन लोगों के पक्ष में दो लोग आए भी, Congress प्रवक्ता अतुल लोढ़े जी आए और दूसरे रईस शेख आए जो विधायक हैं, भिवंडी से विधायक हैं। आपको बता दें, भिवंडी का आज से नहीं, बहुत पहले से जब इंदिरा जी का शासन आया था तब भी भिवंडी में बहुत ज़्यादा तनाव हुआ था, दंगे हुए थे। और भिवंडी जो रईस शेख हैं, इन्होंने कहा कि गलत हो रहा, मगर रईस शेख की भाषा काफ़ी बदली हुई थी। अभी तक तो वो बहुत वैसे बोलते थे, इस बार क्या बोलते हैं कि महाराज संतों की तपोभूमि है, संतों की तपोभूमि। तो अब ये काफ़ी कुछ उनके अंदर चेंजिंग आई। उन्होंने कहा कि अतिक्रमण ये जो है, मतलब ये जो गिराया गया गलत हुआ है, किसी के रोजी रोटी छीनी गई और किसी के निर्माण को गिराया गया। जब उनसे पूछा गया कि भाई साहब ये अवैध था, अगर वैध है तो उसकी वो दिखला दें, पर्चे दिखला दें, ये अवैध था, फिर फुटपाथ पूरा कब्जा किए थे, नाली कब्जा किए थे और खाद्य सामग्री खुले बना दे, इसका जवाब वो नहीं दे पाए, चूँकि ये उनके वोटर है, ये प्रश्रय दे। यही पोजीशन अतुल लोढ़े की रही। अतुल लोढ़े ने भी Congress प्रवक्ता जब उनसे पूछा गया कि भाई साहब कितनी गंदगी से लोग निकल नहीं पाते, तो अतुल लोढ़े खामोश हो गए। और ये इब्राहिम मर्चेंट रोड पे ये हुआ है, 24 नगर पालिका है, वहाँ पूछा गया कि वो अतिक्रमण ये सब जगह हटाया जा रहा, ये वास्तव में अवैध निर्माण था, अवैध निर्माण।
निर्माण तो था ही, साथ में जनता को प्रॉब्लम हो रही थी, रोड जाम हो रही थी। यहाँ पे कई वारदातें हुई हैं। एडमिनिस्ट्रेटर महाराष्ट्र के खैरनार ने उस समय कहा था, उस समय कहा था। और आपको क्लियर कर दें, यहीं से अपराधी प्रश्रय पाते रहे, अपराधी प्रश्रय पाते रहे। और हालांकि वो सपा का गढ़ है, ये भी हम आपको बता दें, सपा का गढ़ रहा और डी टू गैंग के लोगों को यहाँ प्रश्रय मिलता रहा। ये बात हम नहीं कह रहे हैं, ये महाराष्ट्र की सरकार की रिपोर्टों में है और ये सबसे ज़्यादा विवादास्पद जगह थी।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के जो पत्रकार जी ने अपनी राय रखी है और इनका कहना है कि मीरा रोड हो या फिर अली रोड हो, जिस तरीके से बुलडोजर एक्शन हुआ है ये उन घरों पर हुआ है जो कि या तो उपद्रवियों का ठिकाना रहा है या तो अवैध अतिक्रमण का हिस्सा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर बुलडोजर की कार्रवाई की गई और इन्हें ध्वस्त किया गया। फिलहाल इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।